एई सार वो दोनों ब्रह्मांड में कहीं भी छुपे हो ढूंड के निकालूंगा पहले उन्हें पकड़ना तुम उदर जाओ और तुम उदर जाओ आप घर जा रहें साथ पोलियों कि पुलिश को पुलीस आई पुरे गाउं को घेली जाओ इसके अंदर जाओ जलिए पत्ति वाव पत्ति आ लाओ छल्दी धको धक्तों है चाहे कुछ भी हो गांगां तार सिर्भी सिट्वा पाला क्या बात कही ए थार तो चलो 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 जेलिफ नहीं थावाई धूलडो तुमए डौडो कि राजेश वह तो गुटा अब बहर पुलीस या लख या इसका थ्यान रखना परे तीसी दारूप पिने के वह से प्रेतार ही हो चुका है अब चल जारे बाबा अच्छा कुटा है अच्छा प्लेस बताया है फूल चुका है ने बाबा राजेश वह देखो अब यह क्यों अप यह किया चल रहा है अरे रको रको है पीर फिरसे चल रहा है अरे रुक जाओ भ मोह वालम आका तुछे ऐं आि करणो खैका तुम्हें भीतर कुछेंश बखनेद पेड बाग रहा है तो पेड भागता हुआ नजर आता है पूरी दुनिया नाश्टियु दिखती है बेड़ों की साइक्लोजिक पहचाना है तुम रहे बाबा एक तुम मेरा पेड फूला जा रहा है तुम क्या करोगे आप पेड पकड़ो सर मैं सुसु करें तुमने मुझा समझ के क्या रखा है रहे तुछे पेड पकडने की लग रही है अपने आपने आपको क्या पहचाना सर यह इतनी आसानी से हमें छोड़ेगा नहीं है सर अचनी सब्क्री से आपने पेड पाखा जारा है आई इस सर यह जली आई अब उठाता हूं अम्हां सार वोलो भागे सर यहीं क्रेशप़ होंगे तुम श्तर आप जल्दी डूने जलो डूलो जा उसतर आप डूलो आवाज आरे आप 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 आ आप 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 क्रूजब झाल एठ़ी था थुझा था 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 थांक यू ठागल एकित मुझे यारे कर दो थो गंनद जी, इस जील में क्या हो रहा है और कोई रोग भी नहीं रहा? इस जील में यह सब चलता ही रहता है रही इस लड़कियों से प्यार चारने वाले लड़कों पर גलत केस लगाकर उगने अंदर कर देते हैं ऑर इस तरह सजा देता है यह जीलर ऐसी सजा से बदल गए तो ठीक है वर्ना जान से मार देता है चलो यार अघ्लास्ट पहुच गए है निनी कहा थान मैं याज़ादी पेड़ो अंधाया थैया थैया साइट आ ने बेड़ो डिये जान देखो बेटी इसमें सारे कैदियों के विवरण, उनके केस शीट्स और डिटेल्स हैं, नो यू गो टु वर्क नो सर, ये सब यहां कैदियों के परसनल इंटर्व्यू के लिए आए हैं तुम जिन लोगों का इंटर्व्यू लेना चाहती हो, वो कोई मामूली खैदी नहीं है उनमें रेपिस्ट हैं, मर्डरर्स भी हैं, थर्ड डिग्री के किर्मिनल्स भी हैं, ऐसा लोगों का इंटर्व्यू करना मेरे हिसाब से, सही नहीं होगा, ऐसा मेरा सोचना है, I mean, एस बिंग अलोग स्टुडेंट हम इंटर्व्यू लेकर उनका सच जान लेंगे, यह सच क्यों करेंगे, ओके, ओके, वो 143 का, वो देखो, वहाँ है, पाइब जेल से लड़की के पास लेटर लिकर बेजता है, इतना महान प्यार है तेरा, बैए उस लड़की से प्यार करता हूं, भाई, कहा है का प्यार रे, ने बाई, नि छोड़ दू, आइज आइज दें अंचेbringen abbiamo ए बदेखनो देखन आइज आइज अबदще है तो है उसे घजीट के लेजाओ ए तो हमें देखन दीव अब तुझे कोई नहीं बचा सकता पुझे कोई बचा सकता है अब तुझे कोई दाए हाच अब तुझे कोई हाच अब तुझे कोई कर दो कर दो कर दो दो k कर दो कर दो कर दो अल मैं! कर दो अल मैं ँएाइब हॉरी आग हरॉर अह अओठाолिब कि गफ घंग कि अभूफ कि म 끝이에 कि अभूब वह और अबना अप här अबना होगा झाल ख किंग संदे विहाल कर दो झाल होगे होगे हैं होगे हैं कि यह जेल है तुम्हारा घर नहीं बागलो जैसी हरकत की तो जान से बाड़ दूँगा क्या मारोगे और किसे मारोगे मिस्टर कोला अपा प्रेमियो को मार सकते हो लेकिन प्यार को नहीं मार सकते युगो युगों से प्यार को मारने की कोशिश जिसने भी की है वो सब मारे गए है लेकिन प्यार हर युग में जीवित है दिया थोड़ी सी ही रोशनी देता है सूरज भी पूरी रोशनी नहीं दे पाता है लेकिन प्यार प्यार दो इंसानों के बीच कभी ना खत्म होने वा को परेशान किया तो जान से मार दूंगा माइंड इट अरे उठी उसके पिटाई कर दे क्या सर नहीं उसे अभी कुछ मत करना वरना उसकी फासी की सजा रद्ध हो जाएगी उसे अभी छोड़ देना ही उसके लिए बहुत बड़ी सजा है नमस्ते जी हां नमस्ते आपका करना वेशान को अंधा भीए ते उसकी लड़की को फूल देखे प्यार करता हूं बोला मैंने हा कहोगी तो फूल की तरह खयाल रखुँङ का ये भी बोला आपका नाम क्या है सुनिए आपका नाम लाल गुलाबी सीनु अरे बहुत आजीब सा नाम है आपको गुलाब पसंद है क्या लाल गुलाब सीनेमा के कमल हैसन जैसा हूं सुन्दर लड़की को देखते ही मैं उसके साथ तुम बहुत खुबसूरत हो तुम्हारा एड्रस क्या है बेवी यह खुबसूरत है यह तो मेकप का कमाल है वरना मैं खुबसूरत नहीं हूं मैं काली हूं आपना एड्रस बताओ बेवी वह दो दिखावे के लिए तयार हुई वरना असली में मैं खुबसूरत नहीं हूं उपर से सुन्दर और अंदर से नो कम्प्रोमाइस अपना एड्रस बताओ बेवी कईदी जी कबसे मेरा एड्रस पूछ रहे हो वो किसलिए जह महने बाद रिलीज होने वाला हूं तुम्हारे घर आकर एक अच्छा सा गिप दू इक्सक्यूस मी मैं आपका इंटर्वियो लेने के लिए आई हूं आ अ कि आपको फार्सी के सजा क्यूं मिली आप आप अपने अपनी प्रेमिका कमाजर क्यूं किया आइवांट यो आंसर असल में तुम्हें फासी के सजा क्यों सुझाइगा यह कैसा जिल हरे बाबा कैदी है सब काम राक्षस कड़पा का गुंडा है बोल रहा था उसकी तारीफ को आग लगे तलवार जैसे तुम्हारी तेज नजर फासी के पंदे जैसी तुम्हारी चोटी दारू के ग्लास जैसे तुम्हारे गाल खून से लते हुए छोटे-छोटे कि इन कैदीओं से मिलने के बाद लगता है कि हम रोज जीन लड़कों को देखते हैं अपनी प्यारी नजरों से ने लड़ाकर हम पर प्यार से कॉमेंस करते हुए कितने प्यारे लगते यह वह बहुत टिपिकल इनसान है उसका के शीट देखने के बाद पता चला कि वह अपनी प्रेमिका का हत्यारा है लेकिन प्यार के बारे में उसकी बाते सुनकर बहुत अच्छा इनसान लगता है हिसको डूल परस्नालिटी कल जेल जाने के बाद उसकी सारी डिटेल्स निकालूंगी हेलो आप चोडी करने में स्पेशल हो या दाई जेब को पताना चले बाई जेब से चुरा लेता हूं बहुत इंट्रिस्टिंग लग रहा है तो पकड़े कैसे गए एक शादी में जाकर द काफी वक्त बिच चुका है हाथ में खुझली हो रही थी अभी अभी आपको पता भी नी चला और मैंने एक चीज चुरा ली उस दिन जो शादी में गल्ती की थी वापस वही कर दी सब कुछ ठीक तो है स्टुपड अब हो स्थिका ने आया मेरा इंटर्वी लेने आई थी इंटर्वी से क्या पता चलेगा आप यह प्रैक्रिकल्स के लिए आई हो ना सच अपनी आखों से देख रहे से अच्छा इंपक्ट होता है मेरे साथ चलिए आपको जो चाहिए वह अच्छा इस पर मेरे गत्ति क्या है सर इसी ने प्रैक्रिकली करें कि दिखाने को बोला वही दिखा रहा हूं सब्सक्राइब इसमें मेरी क्या गलती है से मैडम आप इसा के लिए बात करने क्यों आई यह आपके कॉलेज का दोस्त है क्या अभी आपके साथ कुछ हो जाता तो तुमसे बात करने हैं रिसूर्च वोक के लिए आई हूं तुम्हारा केस काफी इंट्रेस्टिंग है तुमसे मिलने के बाद तो तुम अपने केस से भी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग लेगें मा सब्सक्राइब आरsl यह रही हूं और तुम हो कि कुछ बोली नहीं रहे हो तुम कोई गांदे यह नहरी हो समझकर तुम्हारा इंटरव्यव नहीं लेने आई हूं यह हमारा प्रैक्टिकल से क्या है कुछ पूछ रही हूं और तुम चुप क्यों हो तुम्हें एक फासी की सजा पाने वाले कैदी हो प्रेमिनल हो अपनी प्रेमिका को मारने वाले मर्डियूलर हो देखिए जैसा आप सोचनी वैसा हत्यारा नहीं है अच्छा आदमी है अरे लड़की हूं ये भी नहीं सोचा कोई हाथ उठाता है क्या इसे बिना सच्चाई जाने तुमने एक निर्दोश आदमी को खूनी कह दिया बेगुना को अगर गुनेगार कहा जाये तो वो कैसे चु कहाती थी लेकिन अभी आपसे इनके बारे में सुनकर मैं परस्नली जानना चाहती हूं असल में हुआ क्या है डीटिल में बताएए प्लीज इस कहदी नंबर 786 का असली नाम है राजेश विशाग जिले के छोटे से गाउं विद्याग्राम का ये रहने वाला है अनार फिर से एक बार बोलो सबने लिखा है ना लाओ दिखाओ नमस्ते जी नमस्ते बैठी कोई बात नहीं अपना राजेश डॉक्टरी की पढ़ाये के लिए स्टेट में बारवे नंबर पे है बहुत खुशी हो रही है बहन जी वैसे कॉलेज कब भेज रही है वो तो मुझसे जब तक हुआ तब तक तो मैंने उसे पढ़ाया है लेकिन MBBS पढ़ाने की हैसियत मेरी नहीं है इसलिए उसे घर के काम पर लगा दिया देखो बहन पढ़ाने की हैसियत होते हुए भी पढ़ने की क्षमता सब लोगों में नहीं होती अपना राजेश डॉक्टर बनेगा तो इस गाउं का ही नहीं आज पास के सभी गाउं का भला होग सब लोग मिलके हाथ बताएंगे माफ करना हाथ बढ़ाने का बड़पन आपके पास है लेकिन हाथ पहला कर मांगना मुझे नहीं पसंद इसके पिता जी आईरवेद के डॉक्टर थे सारी उम्र उन्होंने इस गाउं की सेवा की है उनका भी यही सपना था कि इसे डॉक्ट क्या हुआ सब लोग इस वक्त यहां आए हो कुछ नहीं बहन आज से हम सभी लोग पढ़ने की सोच रहे हैं क्यों दादा जी आप भी अहां बेटा मैं भी रोज किसी और से पेपर पढ़ाने के लिए अप मेरा आत्मा भीवान मना कर रहा है आज बहुत अच्छा दिन है इसलिए आज से ही शुरू करेंगे तो शुब होगा बहुत अच्छी बात है ठीक है यह लिए माजी यह पहले यह क्या है अब मुफ्त में कैसे पढ़ेंगे बहन हम महनत करने वाले लोग हैं हमारा भी आत्मसमान है इसलिए मुफ्त में नहीं पढ़ेंगे यह लो बहन गवर्मेंट को हमने कई बार अरजियां दी कई साल बीद के लेकिन एक भी डॉक्टर यहां नहीं आया हर साल नजाने कितने लोग बीमारियों से मरते हैं अपना राजेश एक बड़ा डॉक्टर बन के इस गाउं में आएगा तो सिर्फ हमें ही नहीं बहन अपनी अगली पीड़ी को भी फाइदा होगा यहीं उम्मीद है बहन अच्छे काम के लिए हैं लीजे न मांजी दस हाथ मिलकर एक अच्छा काम करना चीए मांजी यह लीजिए लिजी लोगा यह बेटा यह पूरा वाँ तुम्हें दॉक्टर के रूप में देखना चाहता है। इनके उमीद पर खरा उतरना बेटा। बेटा, ये पैसा अपने आसपास के 40 गाउं के लोगों का खून, पसीना, महनत का है बेटा। बेटा, भगवान ने इंसान को पैदा किया। जब वो बीमारियों से तडपने लगा, तब वो खुट डॉक्टर के आउतार में आया। इसलिए वैद्यों नारायनों हरी कहा जाता है। हर पल हमारी बातें याद रखकर, ध्यान से पढ़कर, बड़ा डॉक्टर बनकर लॉटोंगे सोचकर, हजार आखों से, लाखों उमीदों से तुम्हारा इंतजार करेंगे। जाकर आओ बेटा। तुम्हारे आशिरवाद से ही मैं डॉक्टर बन पाऊंगा मा, चलता हूं मा, विशा का पत्नम की एक टिकेट दीजिए। बेटा, शहर यानी इंसानों का जंगल है, वहाँ शेर, बबर, शेर नहीं दिखेंगे, लेकिन उनसे भी भैंकर इंसान मिलेंगे। ठीक है, देदो, समाल कर जाना, बेटा, रोको बेटा, रोको बेटा, रोको, यह अनुमान जी का तिलक है, बेटा, तुम्हारे सारे काम बिना रुके संपन्न हो जाएंगे। तुम बहुत बड़े डॉक्टर बन कर आओगे, बेटा। 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 अजा यह पतका कमार आया है। अभी उसके साथ क्या-क्या करता हूं देखते रहना। जाओ जाओ मज़ा चखाओ इस पर मेरी कॉलिज़ फीज़ है जिन्दगी है वो अरे रूप जाओ बाइब मेरे हिसाब से यह उसको मारेगा यह रहा मेरा दाओ नहीं मार पाएगा यह मेरा दावा है है वो मेरे कॉलज़ अ मेरे पैसे मुझे जाओ आर्फिज मेरी पैसे मुझे जाओ ना आएम सॉरी सर्थ पानगे कई डेख़ाए जितो अलेगा अट जितो उन्हार नूड़्य वह चलन्म पाइब यह पानेट न इसट्श मेरी बाद आइपलेगा हैं जांग को कर दो प्रोड़ एि गो कर दो मां कर दो और शोड़ आपी तर प्योंत to्न कर दो अँत्र जोड़ और इह चृटर अचर कर दो अभाल मुशा प्रूख कर दो अटरे टो अजल पी का दो 2 नह डू़गा कर दोड़ा फटर शोड़ा इह जया जा हुँ हुआ तो ओ भी यह जो मु और अजिड़ को प्लिदसे और कि अगव मारे होई कि अपड़ कर अपफरा कि अपड़ कि अग़ करें पाहिक कि अब आँ अरे ये तो गया है हरी बेटा हरी मुझे तो कुछ भी पता ने चाल रहा है यह जिन्दा है यह मर गया देखो ना नेरे हिसाब से अभी जिन्दा है भाई वेश्ट फैलो वेश्ट फैलो कि पैसा भी तुम्हारा लेकर जाओ मेरे पैसे मैंने ले लिये इस तरह पूरे गाउने एक जुठो कर एक परिवार की तरह साड़े चार साल तक राजेश की पढ़ाई का खर्च उठाया क्यों दादाजी अब कैसी है तभियत आपकी महरवानी से ठीक है बेटा वही टाबलेट्स देते रही है पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे ठीक है बेटा जरा उस लड़की को देखना बेटा कब से परेशान है वो दिल में दर्द है और सास लेने में भी तकलीफ है बेटा द दिल में दर्द हो रहा है जी अच्छा हाट अटेक हुआ होगा हाना मेरी दिल पर एक डॉक्टर ने अटाइक किया है और अवो मिस्टिक है एक बार कान लगा कर चेक कन अपिस दम घुट्रा मेरा छोड़ तो क्या कर रही हो छोड़ो मुझे बापरे तुमारे हाट में दर् जाएगा तुम्हें बर्दाश्ट करना मेरे बस की बात नहीं है प्लीज छोड़ दो मुझे इए मैं तुम्हें नहीं छोड़ोंगी हाई कि सुनो है असल में क्या सोचते हो हां मैं तो कुछ नहीं सोचता इतने साल से एक लड़की तुम पर लाइन मार रही है और तुम नहीं सोचते हो हां मेरे बैकग्गराउंड क्या है जानते हो जानना भी नहीं चाहता तुम जानना नहीं चाहते हैं पर मैं तुम्हें बताना चाहती हूं यह घड़े-घड़े क्या जोगिंग कर रहे हैं मेरे पापा का नाम हरी चंद्रप्रसाद है इंडिया के टॉप 50 करोड़ पतियों में से एक है अगर मैं चाहूं तो तुम्हारे पढ़ा युएस में कराकर करोड़ों की जायदाद की इकलौते वारिस बन सकते हो सोच लो तुम मेरे बैगग्राउंड के बारे में जानती नहीं हो मेरे गाउं की लोग चंदा इकठा करके मेरी पढ़ाई करवा रहे हैं हमारे यहां 40 गाउं के लोग वैद की जरूरतों के लिए तडप रहे हैं अप शंतने चाहिए को मेरा तुम्हारे साथ नहीं जमेगा प्लीज मुझे भूल चाहां है हााई है हलसके लार कुंद गुमरा हूं और तुम्जे चढ़ा कर उसके पीचे्राएं प्लीया चया है तुन mai कहाना की तुम कुट्ए हो तुम पर इसकी अलावा दूसरा को इरaaaa बादा नहीं है मेरा मुझे जो चाहिए वो मुझे मिलेगा और ज़रूर मिलेगा बाई अलखिया कुट्टा बहुत विश्वासी होता है वो वो बाई तुम्हारी सेटिंग का क्या हुआ हाया ना कुछ नहीं इसका नहीं उसको सबक सिखाना पड़ेगा वो झाल्मक ऊटा जढ़ेगा उढ सकार बाई भस एब की टूस्टा वडार क्या्ट सेटिंग प्सटचर विश्वड़ेगा युम्हारी सबसारी सुख़ेगा वहुआसारी सेटिंग ज़ार कुछ तुम्हारी सेटिंगा क्योश्स सınız किवरी मॉड़ेगा तुम्हें मेरे गेस्ट आउस पर तुम्हारा ये रवया मुझे पसंद नहीं आया पर तुम्हारा रवया मुझे बहुत पसंद है इसलिए तुमसे प्यार करती हूं तुम लग जाओ ओके बाई बाई तुम करना क्या चाती हो मैं तुम्हारा रेप करने वाली हूं तुम मर्द करोगे तो कोई गलत नहीं है और मेरा प्यार मेरी करोण की जाएदा तुम्हें नहीं पटा सकी इसलिए तो इसलिए मैंने एक फैसला किया है तुम मुझसे शादी कर लो मैं तुम्हारे साथ अपने ससुराल जाओंगी तब तुम्हारे गाउं को एक डॉक्टर नहीं बलकि दो-दो डॉक्टर मिल जाएंगे बेबी तुम्हें मेरे प्यार से क्या इतरा से बोलो तो हां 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 तो तुमने ऐसा डिसाइड किया है अब तुमने फैसला करी लिया है तो मैं क्या कहूंगा हां ही बोलूंगा हरी चन जी के आदमी पे दाव लगाओगे तो जीती जाओगे क्योंकि वो कभी हारता ही नहीं झाल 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 तुम पर बोली नहीं लगाई थी मैंने उस पर लगाई थी मैं तुम से भी बड़ा क्रिमिनल हूं अगर नहीं होता तो यूग करोड की जादात का मालिक नहीं होता मेरा ही नमक खाकर मुझे ही धोका दिया मुझे साइनस है मेरा सामना करने वाले को मैं माइलस मैं माइलस कर देता हूं वर्दों के बाज की सजा है सर आज की आपके प्रोग्राम्स टेंट टू लेवेंट शिप्याड में आउक्षन है लेवेंट टू ट्वेल्ट चैनिज डेलिगेट के साथ आपकी मीटिंग है अंकल आशिवां अभी जश्ट आपने किसी को ऊपर भेज दिया है आप सब ज़ उसे भीक मांकर मेडिकल की पढ़ाई कर रहा है उससे मारे अलाख्या प्यार करती है शर्म नहीं है यह साब बोलते हुए कर दे सेपरेट कर दे जुदा कर दे वाग की सब मैं संभालूंगा तो सुनिए रुकिये रुकिये आपसे पहला आप से अच्छा है कि मैं मर जाओं तो फिर जिस से प्यार करती हो उससे शादी कर लो आप अमेरिका में रहता है उसे यह आने के लिए एक और हफ़ता लगेगा लेकिन मेरे घरवालों ने मेरी सब्सक्राइब कर दिये चाहे कुछ भी हो जाए आत्म हत्या करना गुना है बताओ मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकता हूं अज मेरी सब्सक्राइब मेरे साथ चलकर आप मुझसे प्यार करते हैं ऐसा सब के सामने बोले क्या मैं हाँ मेरी शादी डोपने के लिए यही एक रास्ता है उसके आने के बद सब कुछ ठीक हो जाएगा लेकिन अब इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है नहीं तो छोड़ दो मैं मर जाती हूं नूँ ठीक है चलो नमस्ते बेटा तुम्हारे लिए खुश खबरी है तुम पापा बनने वाले हो पापा अगर तुम मेरी बेटी से शादी कर लोगे तो मैं आपकी बेटी से शादी क्यों करूंगा ऐसी बात क्यों कर रहे हो बेटा मैंने कहा था ना कि अपने बेटी की सगाई तुड़वा कर तुम से शादी करवाऊंगा सर देखिए मेरा आपकी बेटी से कोई रिष्ट कौन है सर इन सारी बातों से मेरा कोई भी रिष्टा नहीं है एक बार मैंने इस लड़की को आत्म हत्या करने से बचा लिया था और अब ये मुझे फसाना चाहती है देख लिया ना देख लिया ना आप सब लोगों ने अन्याए ठीक है तुमने मेरी बेटी से प्यार नहीं कि साथ शादी करने का वादा भी नहीं बोला है और मां भी नहीं बनाया नहीं तो फिर ये सब क्या है ये सब क्या है बोलो डॉक्टर साब एक बार आप ही देख लीजिए कि अधर करती है शादियों देखनी चाहिए कि देख लिया ना सर अब तुम क्या कहोगे हां सर सच में मैंने इसकी मदद के लिए ये सबूत है ये शादी कैसे नहीं होगे मैं देखता हूं आप जाएए ये शादी में खुद करवाऊंगा राजेश क्या है ये सब यही मेरी भी समझ में नहीं आ रहा है कल मैं खुद उनके घर जाकर असल बात क्या है ये पता लगाऊंगा मारी हुई मदुवाला की याद ला दी तुमने सुपर थी है एक्टिंग तुम्हारी क्या पपामेंस थी स्विकार करो मेरी पप्पी अगे कबाम ने किया मेरी बेटी से शादी कब करोगे असल में आप जैसे माता पेटा आगे पीछे कुछ भी नहीं सोचते हैं बिना दहेच के शादी करूंगा बोला तो बस कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं मेरी वज़े से आपकी बेटी मा बनने वाली है उसका फायद यह बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई बागल समझाए क्या पहले पता देता तो मा कैसे बनती तुम करोड़ों की मालकिन अलख्या के साथ मेरी लाइन के लिए रोने दो उसके बाद मैं तुम को यह सेकंड बना कर रखूंगा ओके बनाओगे यह लेकिन यह राजय शी ब मजबूरी में मालना पड़ना करोड़ों रुपे करोडों करोडों रुपे भी लिएгор्या तो मीदे बनाओड़ों करना फैलसाने शित व enact कोब जाग एर्फ़े दिश्तिकॠ केत हमने पा crisp नएड़ों में यह बनाओड़ों सम्सान एम अन्या, पास्स्न्या धस् हमन्या, अन्या किम्हार अन्या सामें इसलन्या, इसलैं नलिए सर देखिए सर यह क्या हो गया मिस्टर यू और अरेस्ट सर मेरा इन हत्याओं से कोई लेना देना नहीं है वो सब इस्टेशन में बताना चलो मैं बिल्कुल सच कह रहा हूं सर छोड़ दिए मुझे वेल्कम लड़की से प्यार किया लेकिन जब शादी करने की बारी आई तो बाप और बिटी दोनों को बेरहमी से मार दिया तुने तिरे जिससे हत्यारे का सुआगत है सुआगत है दस्तखत कर इस पर उन्हें मैंने नहीं मारा है मैं दस्तखत नहीं करू मैं बाद में होंगी मैं नहीं करूंगा नहीं करेगा तो करवाना होता है हमें चरवाओ इससे इतनी ताकत कहां से आई रे तुझ मैं हो यह है राज पहले इसको निगालते है ताभी इसको हाथ मत लगाना हाथ मत लगाना हाथ मत लगाना हाथ मत लगाना नहीं नहीं क्वार dud झांग झांग हुआ एका यद कर दो कि एका गुआ है ठाहँ ऩाहँ कि अज़ सुचा कि अज़ फिट लिजन कि उर्णाख कि अई भी जड़ा है कर दो कर दो कि पारेख अजया जाल कि अजया याल लोग डई नहीं है ख को पारेख याल कि लो अजया प्हूत भार शो अजया नहीं हुआ धार तया ट्ट आए कि अए अए एकि आए एक टे कि अुआ एकि एक अए एकि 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 उए लॉआ इंट लॉग एकि ऑुग उाए एकि ई tub कर दो कर दो हम पर हाथ उढ़ाया अब देख तेरा हम क्या हश्र करते हैं चल चल अब डॉक्टर साब का खून बेड़ा अच्छे से हुई है तो यह सारी अरेंजमेंट तेरी है गाउं के चंदे पर जीने वाला तू कई गाउं को अपनी ताकत पे खरिदने वाला मैं आप जाए इसे अंक पैसे वाली लड़की देखी तो जाल बिचा देते हो अमीर लड़कों को भसा लेते हो यह फैसन हो गया तुम जैसे लेबरों का एए लेबर सच्चाई और धरम से चलता है यह हमारा फैशन है और लेबर के साथ अन्याय करके उनके खून से करोड़ों रुपे कमाना तुम् तुम्हारी मौत उनके लिए एक सबत बनेगी है यह प्यार एक टाइम बॉंब जैसा होता है उसे डिफ्यूज करने की कोशिश की तो जलकर राख हो जाओगे आई लाव अलग्या है तुम्हारी बेटी का साथ नहीं छोड़ूंगा यह मैं तुझी रिस्पेक्टर है और हम सर देखिये इसे एए रूमियो तुझ जैसों के लिए खास बनाया है इसे मारो मेरी बेटी से प्यार को बाद अग्राव यह लाह जुआ यह लोख अग्राण आइएएएएएएएएएएए फ़ज़ु नुआ इसके दस्त अकम लेकर के लॉक अपमे डालतो रसकलके उठाओ इसे दस्तखत नहीं करेगा तेरी तो इसके हाथ में पेंदो चल जा जाए ले करा तुझ जैसे बहुत देखें मैंने अपनी सर्विस में मुझ पर हाथ उढ़ाया था ना अब तुझे दिखाऊंगा इसने मेरी आख खोड़ दी यह बचना नहीं चाहिए मोडर केस में अंदर करो इस आत्मी को यह मुझ रिम समाज में कई गुना करने वाला एक समाज द्रोई है इसे फांसी की सजा मिलनी चाहिए ऐसी मेरी दरख्वास था इस कोड़ से यह और तुम्हें अपने बचाओं में कुछ कहना है सर मेरा इन हद्याओं से कोई लेना देना नहीं है सारे सबूतों कावाहों को मद्दे नजर रखते हुए मुझ राजेस पर पेता और उसकी बेटी की हत्या और ऑन डिटी पूलिस पर हाथ उठाने का जुर्म साबित हो चुका है ऐसे वेक्ति को समाज में जीने का अधिकार नहीं है कोर्ट ऐसा मानते हुए मुझ रिम को आई पी सी सेक्शन 302 के अंतरगत मौत की सजा सुनाती है इस तरह इसकी सारी उमीदों पर पानी फिर गया दिल में इतना दर्द रखकर जीने वाले तुम्हारे साथ बहुत ही अन्याय हुआ है मेरे गाओं के सारे लोग मिलकर जब मुझे शहर पढ़ाई करने के लिए भेज रहे थे तब मैं बहुत खुश था लेकिन उन्हीं लोगों के सामने मुझे हत्यारा साबित करके जेल लेकर आ रहे थे तब मुझे बहुत दुख हुआ अपनी सजा के लिए नहीं मेरी माँ मेरे गाओं के लोग उनकी उम्मीदें सब कुछ खत्म हुआ सोच कर दुख होता है मुझे एक मौका मिलना चाहिए बस आपने आपको बेगुना साबित करके अपने काओं के लोगों की सेवा करूँगा बठाओ कैसे कैसे कौन हो बेटी तो राजिश बाबु कैसे हैं बेटी वह ठीक है हमारे राजश बाबु ने गुनाहा किया इस पर सिर्फ एक माही नहीं बलकि पूरा गाओं यकीन नहीं करता है मुझे भी यकीन नहीं होता है इसलिए राजश को कैसे भी करके चुड़ाने की कोशिश करो बेटी अगर तुम हमारे राजश को छुड़ाओगी तो हमारी जायदाद हमारा सब कुछ यहां तक कि हम जान भी दे देंगे कैसे भी करके हमारे राजश को बचा लो यह गाओ वाले तुम्हारे आभारी रहेंगे राजश को रिहा करने के लिए आप सब लोगों का यकीन ह काफी है आपका राजश आप लोगों के पास लॉट आएगा क्या वा बेटी बहुत हो द्वास्तों कुछ नहीं डैडी तुम्हारी ऑक्सपोर्ड उनर्सिटी में में सीट कंफर्म हो चुकी है अभी फोन आये था जाना है या नहीं वो मैंने अब तक डिसाइड नहीं किया राजश के बारे में सच बताने आई हूं राजश के साथ तुम्हारा एक्सपीरियंस कुछ ही दिनों का होगा उसके बारे में तुमसे अच्छा मैं जानती हूं वो एक क्रिमिनल है कभी-कभी आखों देखी और सुनी-सुनाई बात सच नहीं होती है समझने की कोशिश करू तुम उसके बारे में नहीं जानती हूं वो एक लायर है जूटा है मररर है अलख्या मैं एक पुलिस ऑफिसर की बेटी हूं एंड आम लॉयर मैं एक सही इंसान को पैचान सकती हूं उसमें मेरे ही सामने दूसरी लड़की को धोका देख है उसका और उसके पिता की हत्या करन प्यार पाने वाला इंसान लेकिन उसको प्यार ही कि तकते पर चुड़ा रहा है उसे बाहर लोगी तुमें असे बाहर लाओगी और मैं से मिलने जया कुछ भी सोचो I don't care भगवान खुद भी आकर कहे कि वो अच्छा इंसान है मैं यकीन नहीं करूंगी तुम एक अच्छी प्रेमी कहों सोचकर तुम्हारे पास आई थी लेकिन इतने महान इंसान को ना समझने वाली पागल हो तुम मुझे तुम पर दया आ रही है यह लोग राजेश मैं तुम्हारे गाउं जाकर सबसे मिलकर आई हैं तुम हमारे गाउं गई थी तुम्हारे लिहाई के दिए वो सब अपनी जायदाद और अपनी जान तक देने के लिए तयार है लेकिन अलख्या तो अलख्या तुम्हें गलत समझती है मेरे बेगोना ही कानून के साथ साथ अलख्या के सामने भी साबित करने पड़ेगी रोश्नी मेरी एक मदद कर सकती है जरूर बट रिस्क रहेगा चाहिए जितना भी रिस्क हो मैं करने को तयार हूं लौ स्टुडेंट होने के नाते मैं अन्याय नहीं होने दूंगी तुम् इतने बज़े कहां जाती है हमें किसी के साथ भाग जाने वाली उम्र में किसी और को भगाने में हेल्प क्यों करें बात है राजिश पर इतना इंट्रेस्ट क्या उस लड़की की सौथ बनना चाहती हो वह अल्रेड़ी एंगेजड है वरना उससे डेफिनिटली प्यार करती तो ये बात है जब तक आप किसी के प्यार में नहीं पढ़ते तब तक ऐसी बात है नहीं होती अगर हमारी रोशनी उस लड़की की सौथ बन जाएगी तो क्या हाल होगा हाँ यार यह सोचने वाली बात है एक बार सब मिलके सोचो नमस्ते मैडम गॉड मॉर्णि राजीश है यह क्या कर रहे है रे ककथ भी आगे बढ़ा आ कि इसे जान से मार दुगा चलो मौ जोड दो मुझे नहीं आगे नहीं आएगा चलो मुझे थाव जब परना इसकी चान ने लूँगा अगर कोई आगे है तो मैं इसकी चान ने लूँगा अगर कुछ हो गया तो सब कुछ खातम हो जाएगा सबस्क्राइब करने लुए को सुनो मैं इज़त से बात कर रहा हूं छोड़ दो उसे वो ड्याइद कर रखा है अगर पास आओंगे तो मार दूंगा वैसे भी मुझे मुझे मौत की सजा मिल चुकी है अब इससे और कोई सजा नहीं है अब प्लीज कर दो चोड़ा मुझे आगे नहीं आएगा कोई सामने नहीं आएगा अगे उसको अगे उसको अगे उसको जल्दी छोड़ो अंकल अगर उसे नहीं छोड़ा तो मैं गोली चला दूंगे आपका काम ख़तम और आटी विद्वा हो जाएगगे कमान एग कोई भी आगे आगे तो इसे उड़ा दूंगा कमान भूब श्री चलो एगर पिछा दिया को कर दो आग्यों धवे इस उसका दूंगे विद्वाद्ल माहतो मारे को नहीं कपसा आगरा हमें इसका का? अरेख्या, वहार तो मेरे को इंतिसार कर्ला हां मिवा इंतिसार कर्ला है यह यह वो इस दिस कौन इना यह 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 ए, इंतिसा हिए यह यह झाल! झाल! खिर्व जोड़े साथ सोब सकतर गारेग में घरी लोग का मिए जाए भारेग कि अजाए जयए लू़े जड़े सहित अजय जाए! खिर्व जिया जाए जाए जड़े सिरण जाए कर दो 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 कर खब अजड बुटार भाइब अजड आए अजड रुट बाई राजेश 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 कहां छिपा है बारा मेरी बेटी को लेकर क्या राजेश बाहर निकल वो यहां नहीं आया है तुम लोग उसे क्यों ढून रहे हो तुम्हारे बेटे ने मेरी बेटी का किड्नैप किया है तुम्हारे बेटे को अलख्या से प्यार करने की सजा मिली है और अब किड्नैप किया है उसने बस में बनातेंगे खड़े खड़े देख क्या रही हो, अपने बेटे को और अलख्या को हमारे हवाले करो बेवजा तुम सम मुसीबत में पढ़ जाओगे, उसे जल्द जल्द मेरे हवाले कर दो वरना, वरना तुम क्या उखाड लोग में हम लोगों का बताओ, हाँ सुनो, हमारे राजेश को तो कब की मौत की सजा मिल चुकी है, अब तुम लोग क्या कर लोगे? मेरे सामने जवान लड़ाता है, मां तो क्या कर लोगे? सुबा होते ही हमारे शहर में दूद धई साग सब्जी बेचकर, पान दस रुपे कमाने वाला विकारी, मेरे सामने जवान चलाता है सर, हम गाउं वाले लोग नहीं रहे तो आप शहर वालों को खाना भी नहीं मिलेगा कम्प्विटर के डिब बे आपको खाना नहीं देंगे, समझ गये की नहीं? अगर मेरा दिमाग खराब हुआ तो मैं किसी को नहीं छोड़ूँगा मेरा बेटा अब तक यहां नहीं आया है, लेकिन आएगा, तुम्हारी बेटी को लेकर आएगा और इसी गाउं में रहेगा तुम्हारे पास पैसा है, अधिकार है, पुलिस है, गुंडे है, सब कुछ है लेकिन हमारे पास, हमारे चालीस गाउं के लोगों का प्यार है, तुम्हें जो करना है कर लो, जाओ मैं डर कर जारूं, ऐसा मैं समझना, मेरी बेटी सही चलामत, और तुम्हारे बेटे की लाश लाने तक, मैं शांत नहीं रहूंगा अगर ऐसा नहीं हुआ, तुम्हारे चालीस गाउं को खाक में मिरा दूंगा, या धगना मौत की सजा पाने वाला कैदी, जेल से दिन दहारे भाग जाए, तो डिपार्टमेंट की कितनी बेज़दी होती है अगर ये बात बाहर पता चली तो हमारा चैप्टर खत्म हो जाएगा, आखिर वो जेल से भागा कैसा है वो लड़की की आड़ में, सॉरी, बिटिया की मदद से ही वो भागया से उससे भागाने वाली तुम होती कौन हो, उसका तुम्हारे साथ क्या रिष्टा है As a law student, धर्म को बचाना अपना कर्दव्य मान कर, राजिश निर्दोष्य समझ कर भगाने में मदद की, राजिश बिलकुल बेगुना है, ये आपको बचाए तेख रही हो अपनी बेटी की हरकते, एक तो इसने गल्ती की उपर से जबान भी लड़ा रही है सौ दोशी छूट जाए तो भी कोई गम नहीं, लेकिन एक बेगुना को सजा नहीं मिलनी चाहिए, ये हम लोयर्स के लिए गीता का उपदेश है तुम्हें, लाव पढ़ाना मेरी बेवकूफी थी, अंदर जाओ You are right डैडी कुलाय अपपा सर अब हम क्या करेंगे क्या करना है, सर कमिशन को स्टेटमेंट देना है, सर पहले तो तुम्हें, और फिर बात में, मुझे दिसमिस करके टीपदेंगे तो अब हम क्या कर सकते हैं ह टी enfrent। है अगले मेहने उसे और भासी होने वाली है। फासी के पहले उसे पकड़ कर जेल में डाल देंगे वो जेल में ही है ऐसा मैनेज करो वह दो है मैं कम आउट अलग क्या सच में मैंने कोई गुना नहीं किया है तुमने मर्डर नहीं किया है यह बताने के लिए मुझे किड्न Enough करके यहां पर लाए हो तुम देखो तुम है वहीं बताता तो तुम यकीन नहीं करती मेरे पीछे पुलिस बड़ी थी इसलिए उस लड़की का भी भरोसा जीतकर मार दिया था मेरा भी भरोसा जीतकर तुम मुझे यहां मारने के लिए लिकर आए अक क्या सच में मैंने उस लड़की को नहीं मारा है बलकि हमें जुदा करने के लिए तुम्हारे पापा और उस इंस्पेक्टर ने ये साजिश रची थी अच्छा मेरे पापा की साजिश है शादी खरूंगा कहकर मा बनाकर मेरी चैसी लड़की के मिलते ही बेटी और पिता का समझाओ मेरी कुछ समझ में यारा है लिए तुमपर कभी मिलेगा तुम खुद ही मजे एक ना एक दिन बेगुणा मानोगी तब तक तु मेरे सा रहोगी समझे के जो चोड़ो दो मुझे मेरी बेटी और वो दोनों चाहिए मुझे मेरी बेटी साहिसलामत और उसकी लाश कैसे है कैसे है जोड़ो ने कि अध्यूम्य पूलिस को बताया तुने जंगल की जमीन को पूलिस तुम्हें धूनने लगी तो चोर की तरह चिप गया जंगल मा की निलामी करके हमारे साता न्याय किया तुम्हें यहां लोगों की जबान चलने लगी है अब यह जिन्दा नहीं बचेगा अब आई जी में को यहां रहा है आए गुरुजी आए क्यों मर गया ना काफी दिनों के बाद दिखाई दे रहे हो सीटी में सब कुछ ठीक है ना अब बताओ क्या बात है तुम जैसे म्रिक राज के लिए यह चोटा सा काम है है हम तो हमेशा दिखाई देते हैं आप ही दिखाई नहीं देखला बोल रहे हैं तुम माइफ्रेंट हरी चंद्र प्रिसाद शेहर के बहुत बड़े करुपती है नमस्ते ५ॉर। एक बन और स्ट्राव दीजी, पच्छिस हुप है सर्फ फिन सबस्माइन, गर्मिर इस्टावाइन. धूरे ugly ठिभिवן. रपसे पीलो? श नहीं पीयोगी तो खोडी भूकी मरोगी भूगी. लो पीओ, पीओ, नहीं पीओंगी कहकर चिला रही थी, और एक ही बार में गटक गई, अब बस भी करो, एक बार रोको, रोको, क्या हुआ, एक के लिए जाना, मतलब, ओके, एक नमबर जाना है, ठीक है, उत्रो, जाओ, खोल दो, नहीं तो कैसे, जाओ, रुख जाओ, इधर आओ, क्या है, क्या है, क्या है, तुम तुमनी परशाई पर भी बरसा ने करते हो, लेकिन तुम पर नहीं है, टू मिनिट्स, गौ, जी, क्या है, क्या है, प्लो रखा स्ञित, खाहिए, bezखोरे, क्याओ, स्वेड़े, खोरेखोरे विधरा, प्लो kinda कहां कॢ, घूओ, भिखाओ, bezखूरे बल्हें थेयांग्रीष, फच्छीए, मलक्या, मलक्या रुको, ज़ो, अभी अगर मैंने तुम्हें ना पकड़ा होता, तो तुम नीचे नहीं, उपर पाहुच जाती, ज़ो, हरी चंद्र प्रसाच जी की बेटी को कोई किड्नाप करके ले जा रहा है, वही केस हैंडल करने के लिए, इस चंगल राइडू को चुना गया, यानि उस केस की वैल्यू पता चल रहे है तुम्हें? क्या बात किये सर, यानि ये केस आपके हाथ में आया है, इस केस की महानता के बारे में पता चल गया, हाँ? हेलो? गोनी ही नहीं सर, एक मक्खी को तक नहीं छोड़ूँगा, देटीज, जंगल राइडू! सर, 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 आपको नहीं सर, वो गल्ती से, ठीक है सर, नमस्ते, तो उतरो, हाँ ये सर, हाँ ये सर, हाँ, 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 इदर आओ, क्या है गर्दन पर? बचड़ा है जी, बचड़ा है, जो गाय किसकी है? ये गाय मेरी ही है साब, थोले दिन पहले इसका बचड़ा मर गया था, गाय हो या मा एक जैसे ही होते हैं, तो मा का दिल तूट गया जी, इसलिए इसकी चमड़े निकाल कर पुतला बना दिया, इस पुतले को देखकर बचड़ा समझ कर दूद देने लग गई, तूजा भाई, तूजा यहां, आरे जाओ ना, सर ने बोला ना जाने के लिए, तूभी जा, अरे देख लिया न, मा का सेंटिमेंट, उस पुतले को अपना बचड़ा समझ के बेचारी दूद दे रही है, आपका रोना देखकर आजर गाय का बचड़ाने लग रहा था, अहां गाय का बचड़ा नहीं था, वहां बचड़ा नहीं था सेंटिम मृ मारी पोटू और अल्ट था, सब कुछ चला गया सर, ब्गय की ह primeiro, खेया न कभी आपना भी का दना बहां होग साल आपका मूई मुन जाया रहे अहां सर बस आ रही है सर उसमें हरिश्चंद्र प्रसाद की बेटी और वो डेफिनेटली रहेंगे सर कम ओन लेश्चेक कि रोको देखो हमारे सर इंस्पेक्शन के लिए है ओशिया रहना आग लगा देंगे बस अच्छे से जानगे सर पागल उस गोनी में क्या है यह बोरी खोलो तुमने मुझे पागल समझ के रखा है क्या बोलो तुम पलीस हो तो क्या हुआ लोगों को प्यार से बुला सकते हो पिरिया बेहन बोलो बस काफी होगा ठीक है बेहन जी अब बैठीं बैठ जया एक पतने से इसना ने सोचा था सोना आज़ा मिलेगा सर यह अपने लेवल का केस है अपने लेवल का बोल रहे हो मार दूंगा ईसको मेरे पास आकर बैठने को बोल रहे ओंगा कि बहन के बिलाना चाहिए इतने इस बाद पॉर। भाइभ उताओ क्या थृत मतयाँ आफ्राइदें व्ला मां बेटा बेटा तुम हाँ मां मैं हूँ बेटा कितने दिनों के बाद तुम्हें देख रही हूं तुम कैसी हो मां दूसरी को नीमी क्या है तुम्हें दिखाता हूं यह क्या है इस लड़की को इस तरह इसके साथ ऐसा नहीं किया तो नहीं परिशानिया आ जाएंगी मां बेटा तुम्हारा यहां ज्यादा दिर रुकना ठीक नहीं है पहाड़ी के नीचे वाले गाव में सारा इंतिजाम किया अरे चारो दिशा आओ इदर आओ इदर आओ तुम्हारी मा कहा है दूद भीखने कई है गरम दूद दोगी feature दोद करम करकर अपने पती को दोऊगी मखन भी उनीको पिलाओंगे दोओगी न एक काम करो भी गदे का दूद लाकर दो पिर दूद भी दूद भी दोद दोगी और मखन वी ऐसा नहीं हो सकता ना ये भी नहीं हो सकता रे, हमारी आग छेसा धर्म है, चुपचाप चला जा रे, पागल तुम चाहे पागल बोलो मुझे या दिवाना बोलो, तुम्हे तो नहीं छोड़ूँगा दायम्मा, किसने रखा इसका नाम दायम्मा यार, तू चल रहे लो पकड़ो कब से उसे उठाई रहे हो, मटका का बनाओगे, सुनो, तेरा पती जमीन से धायन चूचा है, लेकिन इच्छा आसमान जितनी, मैं जब भी यहां से गुजरती हूं, यह ऐसा ही करता है, आग लगा कर इसे चटका दोगी ना, तो मटकियों पे मटकिया ही बनेगी, हाँ, घर प मा, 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 सबर कर बेटी, डक्टर साब, डक्टर साब, मुंसी जी की बहु का दर्द बढ़ गया है, आपको बुलवाया है, आज एक नया ग्रहाक मिल गया, तुम बेग ले लो, मा, हड़ जाओ, हड़ जाओ, हड़ जाओ, हड़ जाओ, रचे के जन्ना बहुत तकलिफ जाओ, हाथ दवाईए, ककड़ ये, डाइमा, डक्टर साब, मुंसी जी के घर पर है, तुम्हें बुलाया है, मा, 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 मालिक है, सुनी, अब ये कैसी है, कुछ तो अन्मनी हो सकती है, बच्चे का सर पलड़ चुका है, बच्चे की जानको या मा की जानको किछी एको अनुपसा हो सकता है, चलो, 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 बच्चे की कोई उमीद नहीं है, क्या है, ये मेरा एरिया है, मेरी पर्मिशन के बिना तुम एक कदम भी आगे नहीं जा पाओगी, मैंने ना बोल दिया तो भगवान भी इसकी रक्षा नहीं कर पाएंगे, मतलब उसके बचन करने की कोई उमीद नहीं है, क्या है, बच्चे का सब पढ़ चुका है, बच्चिया माहा दोनों में से कोई एक जाएगा, इससे क्या करोगे, एक बार अंदर जाकर पेशन को देखेंगे, अरे सीनिय डॉक्टर मैं बोल रहा हूं, तुम जाकर क्या करोगे, अरे देखने द पता नहीं किसके हाथ में क्या जादू रहता, क्या पता, तुम जाओ बाबू, जाओ अरे अपना हाथ दीजिए, अ तुमिए परड़ो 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 अगर अरे उसे क्यों अंदर वेजा अब देख्ञा दोनों की चांद चली चाहेगी उल्टा बोलने वाले पनौति कहीं के देख लेना बहु को बेटी पैदा हुई है मा बेटी दोनों सही सलामत है अब क्या बोलोगे घर पे आओ तुम्हें बढ़ाते हैं चलते हैं मनहोस नालायक कहीं का नमस्ते नमस्ते तुम खुश रहो बाबू बहुत बहुत शुक्रिया बाबू बाबू सही वक्त पे अगर आप नहीं आते तो उस पागल की बात सच हो जाती बाबू उसके जंगली इ नहीं रहेंगे तो हमारे चालिस गाओं के लोग आराम से जीप आएंगे क्या कहते हो हुआ है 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 रावण ने जब सीता को उठाकर लंका लेकर गए थे तब सीता भी ऐसे ही रोती थी अब राम ने उठाकर लाया है तो तुम रो रही हो तुम्हारा बेटा राम नहीं किया है और मुझे यहां लेकर आए हो हमने धोका नहीं दिया है धोका मिला है यहां के सारे गाओं की उमीद हमारा राजेश है तुम्हारे पिता ने अपनी ताकत से मेरे बेटे को धोके से हत्यारा थावित किया है कि अब तक हम सबका विश्वास मेरे बेटे राजिश पर से गया नहीं है बिना विश्वास के तुम्हें यहां रखना मुझे पसंद नहीं है तुम यहां से जा सकती हो बेटा मा इस लड़की को रास्ता बता दो नहीं मा इसके पापा नालायक है लेकर जाओ ठीक है माँ चलो झालायक है झालायक है कर दो तुम चलोड़की को उडूँ से लाओ स्विपार भी आलायक है कर दो प्रड़की को प्रड़की को प्रेमि को कि दूखने को आंदे राजकर नहीं है हो यहां हो आप आप इस तरह आप है अब है कि अधर किसे पूर्ब कि यह देखकर वे तु जा रहा है को देखके लिए जी गद्हे के लिए तेरा गदा तुम्हीं तो हो आड़े बाबरे अरे तुने मुझे गदा बोला है यह क्या है रे मुझे देखकर भागने वाले लोग मेरे सामने आकर खड़े हो गए क्यों मुझे मारने के लिए तुम इसे लेकर आई हो मारने के लिए नहीं रहे मार डालने के लिए इसके पिता ने मुझे भेजा है एक तेरे लिए ही लाया हूं यह पेटी तो सब्सक्राइब हो देखो मेडम में तुम इससे प्यार करती हो तुम्हारे पिता जी सिर्फ पिञेग सब ने मिलकर प्लान बनाया था लेकिन यह वहां से भाग निकला कि उनसे ना हो पाया तो इससे मारने के लिए मुझे यहान भीजा है कि आपके उने कि उना मारामादे भी हर वंगे उने कर जया निसे अलिए! हैं!!! ह मैं कग लुट हाँ ल की डुट है हाँ वाँ वाँ वग काई कु ढुट अब बंड़ कर दो… राग जुटर आट जूँ भाव जुटर वाव अरख जूब दुटर आट आट गूँ और तो भूँ आ इसे कहते दोर का प्षका चाहक रोड मर्दे भाई से तो तो भूँ और के कर्णस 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 प्यांद विल्ड़ब प्यांड़ कि अभुआ कि अभुआ कि अभुआ कि पुरे गावालों को परिशान कर दिया इसने मार दे इस पर दो कि पर देड़ कर दो अट तर आए जा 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 समय आए कि इसके लाश को हरीचंद्र प्रसाद के लिए पार्सल में बहिजाया बोलना ले जाओ माजी मुझे माफ कर दीजी माजी अपने पापा पर भरुस्सा करके मैंने इतने लोगों का अपमान किया कि राजेश तुम्हें बेगुना साबित करने के लिए तुम जो कहोंगे मैं वो करूंगी कि अब बोड़ी का पार्सल आ गया है भाईया राजेश मर चुका है भाईया मर गया मर गया मर गया है फूलने कराओ अपने हासों से तालो अंकल अंकल मने कुस्यादा कर दिया किया बहतों ज्यादा किया सॉरी यह बह। बड़ा खिलाडी है क्या दिया फैस दीर्स पीड़ theoret की पुलिस को खिलाकरकि कर पदिया है 10 ये नाथ 55 Где यहां लेकर क्या होंगा असल में खुद बाड़ी बनकर कर कोक्सadece पुलिस को भी पीछे लगा दिया सब की आंकों में धूल जोग कर वो मेरी बीटी को लेकर काउं में चला गया सर्वास हम सब गाउं जाएंगे वाहां के पुलिस को इंफार्म कर दो एचलो सब यह दवाई दिन में तीन वक्त दीजिएगा भूलना मत सब लोग पानी को उबाल कर उसे ठंडा करके चान कर पीजिए बुलिए कई दिनों से चक्कर आ रहा है बाबू एक बर लंबी सांस लीजिए यहां सबको बिमारिया फिटिमिन्स की डेफिशिंस से आती है इसके लिए स साल के बाद कोई डॉक्टर इलाज करने यहां पर आया है आपको हमारी उमर भी लग जाए आप सौ साल जी हैं बहुत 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 पुलिस आई हमारी गाओ में है राजीश यह गाड़िया निकाल हो रहे है आप यह तैमलेट्स ध्यान से लिते रहना हाँ इंफेक्शन न इन गारियों में तो कोई भी नहीं है सर फालतो का टाइम वेस्ट हो गया इने जाने दो और तुम लोग भी जाओ चलो जूट मत बोलना सब सच सच बोलना अभी तुम लोगों को इंजेक्शन और दवाईयां देने वाला वो डॉक्टर और लड़की कहां गई वो लोग आये तो थे दवाईयां देकर पता नहीं कहां चले गए तब कहां चले गए तुम नहीं जानता नहीं जानता कहां गये बोलो जल्दी बोलो बोलो कहां गये भगवान खुद हमारे द्वार पर आये हम उसे पूछेंगे कि कहां से आये हो और आपको कहां पर जाना है आप ही बताईय साब की असा होता है क्या मतलब वो भगवान हो हम शैतान है क्यों हम जाने देजिये सर वरना यह सच समझ लेंगे अब बाब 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 तो क्या बात के यह सार इतना बड़ बड़ मत कर चुप रहे हैं ठीक है यह इतने कॉंफिडेंस से बोल रहा है मतलब बोलो गया नहीं है उन बैल गाड़ियों पर ही मेरा शक है चलो सार तो यहीं है बैल भी नहीं है उन्हें चलाने वाले भी नहीं है सार वह दोनों निश्चित रूप से इसे गाड़ी से भागे हैं हमारी आखों के सामने से वह निकल गया वह यहीं कहीं नजदीक में होंगे दूंडो कोना कोना चान मारो को अगल इतनी डेर से ढूंड कर क्या क्या तुम लोगों सब पूछ रहे हैं क्या किया रात को क्वाटर ती थी हाँ मुझे साइनस है और मैं जानता हूं तुम सब माइनस हो अब कुछ नहीं हो सकता किवल एक गाउं में नहीं सेंटर में कहके एक साथ सारी पुलिस फोर्स क रही नहीं पूरे देश की आर्मी लगवाओगे तो भी कुछ नहीं कर पाओगे लोगों ने उन्हें दिल में बसा लिया है लूँ लूए ओ पूलिस इस तरफ गई है हम उस तरफ चलते हैं थेरे से तो लो लियाओ ऐसे समझ कर आराम से अब यहां से कैसे जाएंगे इस डाल के सहारियम उस तरफ जाएंगे मुझे डर रग रहा है मैं नहीं जाए सकती कुछ नहीं होगा मैं हूँ ना चलो आओ मैं नहीं जाओंगे लो पकड़ो पापरे अब क्या करें मेरे पास एक आइडिया है बच्पन में जूला जूला करते थे तब अगर बीच में रूख जाता तो हम खुद हिला कर जूला करते थे अभी भी हम ऐसा ही करके उस पार आराम से जा सकते हैं ठीक है ना ठीक है पार लगाँ इलाओ करता आराम से खुद बोला करते हैं पार फास्ट क्या हुआ ? कुछ तू छुप गया कहाँ पर ? बहुँ एख जए गया हेख थोड़ा सब्र करो जो गया एख किलो मत वरना अंदर चला जाएगा हुआ है है एक मिनित एए कि एक्सक्ष्यूज मी पहले आपके हॉस्पिटल में मालती नाम की लड़की का एवस्टन हुआ था अब उस लड़कीके डिटे़्स चाहिए आप कौन है हर किसी को डिटेल्स यह नहीं पदा सकते छे माईने के पहले की सारे किसेस के डिटेल्स उस रैक में रखे हैं जाकर ढूंड लीजिए नाम मालती एवाशन बिपर्स पोई चला वे थाल etwa मता अजir जारे खिए से के अलभा देँखाया ङुआ मालती ओली आजिएक्या में भी जाक्तानाओसते शुआ कि से तकला खिली एखांसे इसाटाँ की झाल झाल है वास्तो चुरी पकड़ने का तरीका ऐसा होता है और कोई आना जोता है और भागो भागो तुम्हारे कहने पर हॉस्पिटल गई थी वहां पर मालती के पती के नाम पर श्रिवास के दस्तकत किये इन पेपर्स को कलेट किया है यह कितना इंपोर्टन एविडेंस है रोश्नी मरने वाली मालती और श्री निवास के बीच रिष्टा था यह बताने के लिए यही एक सबूत है तू मेरी मैं तेरा दुनिया से क्याले कन्या तीखी चुरी है जब कॉलेज में मेरे पीछे पड़ अडिश क्या बोल रहे हो है नहीं तो मैंने कुछ नहीं बोला है एक तो नहीं शुना है मैंने वोलते हो या नहीं ओके बोलता हूं हां बोलो तभी कॉलेज में जब तुम मेरे पीछे पड़ी थी तभी तुम्हे एक नजर देख लेता तो एक काम भूता था है इस वक्त खुशी से इस जोपने में अपना घर बसा लेता यह बोल रहा था यू मेरे बारे में ऐसा बोलते हो यह जा हाँ पीत्तर बॉट्टर और जॉचीर बर्वावुट इस सब लेंगे क्या हाँ अरे यह क्या है यह घास क्यों हिल रहा है दिन तहारे यह सब क्या है भारी जवानी में दिन क्या और रात क्या छोड़ो मुझे अब बहुत हो गया पस हो गया यह अलग्या बेटी यह ले लोगी तो हम चले जाएंगे डॉक्टर बहुत मुलायम होते ऐसा सोचा था मैंने पर तुम लोग भी धमाल कर लेते हो बाबुजी ने क्या समझा होगा पता नहीं जरा समझा देना अब आज पूरे दिन इस बजार में कोई नहीं आएगा बाबु कई करें दोनों ब्रह्मांड में कहीं भी छुपे हो ढूंड के निकालूंगा अब बाब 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 क्या बात कहीं है सरे अधर पहले उन्हें पकड़ना है तुम उधर जाओ और तुम उधर जाओ आप घर जा रहें सब्सक्राइब आपको पकड़ने के लिए पुलिस आई पूरे गाउं को गेली है जलू चलू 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 इसके अंदर जल्दी जल्दी पति लाओ पतियां लाओ जल्दी ढखो धकतो एई चाहे कुछ भी हो गाउं गाउं होता है और जल्दी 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 जल्द हो अच्छा इभा यह तक टा में चुने कि क्त्रीं को पुने हो ना फो प्लेश। है यहां उसे चलते हैES mean अरे यह पीर जल रहा है काटे रोगों कुछ आए अक ते जो आज कर रहा है तो पेड भागता हुआ नजर आता है पूरी दुनिया नाश्थी विरिकती है ऐभाभाभाभाभाभाभाभा बेडों कि साइक्लो जी क्या पेठर तूपर जा राहे सैर उल्म पकड़नो सर्म दो कर ना है लिए तुम क्या करोगे आहब पेड़ पकड़न nic में अमें जो करें neighborhoods सारा यह सार व्यास सम्तिंग रूंग वड़ा एंस इस से when बंद हो जाएगी कमा वो पेड़ भाग रहा है सर जेस फालो मी यह पगाओ अब उटा ताओ वो भागे सर यही करें परोंगे तुम तो अब जल्दी ढूदो जलो डूदो जा उस्टरा प्डूदो अब दूदो अब अब आए अब आए किया आए धूल जाए तार, अब आए जाए अब आए जाए जाए उनहें कि कि आए आए है इसे तंध सर इल्दी आए जाए है यही करें सब्सक्ते खेस्तार संबूत जाए यही करेंश्तार आई यही करें यही तो अब अदे आए हैं Europe कि इतना बड़ा एसिडेंट हो गई है चलो इने ले चलो जल्दी अभी शहर जाने के लिए कम से कम चार-पांच घंटे लग जाएंगे सब्सक्रिमिनल ने हम पर अटेक किया तो कि येस सब लोग अलट रहो कि सब लोग अपनी कंश फैक दो वरना इसे मार दूंगा तुम्हें अन्जाम भुगत ना पड़ेंगा सब को अपनी अपनी कंश फैकने बोलो अरे फैक दो ना भाई जल्दी से फैको ये लूग फैक दिया सब और किसी को भी हिलने मसें कि ये सारी लोग अभी ठीक है इन्हें आराम करने की जरूत है आओ अलखियर इन दोनों को पकड़ना हमारी बेवकूफी है पुलीस को बोल के कोई फायदा नहीं है डियस्पी भी मिला हुआ है सीधे कलेक्टर से बात करते हैं आप इन सब को काड़ी में डाल दू लेकर जाओ हेलो हेलो सर फोन है सर नमस्ते सर मैं चंगल राइडू बोल रहा हूं जेल से भागे हुए डॉक्टर राजश के बारे में बात करनी है बोलिए सर हरी चंद्रप्रसाद जी की बेटी का किड्नेप करने वाला वो क्रिमिनल नहीं है सर वो दोनों लवर्स हैं वो लड़का बहुत अच्छा है सर उसने हमारे जख्मी पुलीस वालों की जान बचाई है सर यस सर इस केस को गहराई से पढ़ेंगे तो सच समझ में आ जाएगा सर ओक्यों मिश्टर चंगल राइडू आविल सी देट केस थैंक्यू सर रखता हूं नमस्ते सर यह पाइड़ नमबर 786 की फाइल लेकर किया है ठीक है सर क्या हुआ कपड़ों को इतना कस्के क्यों धो रही हो उस राम की बेटी की सुहाग राद हो चुकी है बहुत दाग लगे हैं पहले से डॉक्टर मेम साब और डॉक्टर बाबु के कपड़े मैं धो रही हूं कभी भ पाम वी उन्दोरों की बाद सुनने क्या आपने हों सुझ चुकी हूं गाउं की खुशी चाहने वाले वो दौनों कुश नहीं होंगे यह हमारे शर्म की बात ya जानू इतना क्यों अचल रही हो तुम्हीं देखकर नहीं मुझे ना उसकी दवाई चाहिए वो तुम्हें क्यों चाहिए वो मुझे नहीं चाहिए मैं ठीक रहती हूं तभी तुमसे कुछ अगर दवाई खाकर जोश में आगई तो पहली बार चाहिए ठीक डौक्टर यही कुछ लिए यह कभी ना बोल सकता हूं कर सा क्भी नाक पर में करने आ cry कि नहीं पुरे गाउं पर हमला बोल देगा इतना ही नहीं अगर इस दवाई को अमने किसी हाथ को खिलाया ना को बस बात खत्म बाहर परवर घरती आकार गड़ गड़ाकर चिलाते हुए पाकते हुए पुरे गाउं को काम सुत्र में बांदेगा ये लो ये ले जाकर उन्हें देदो इसे पीने के बाद इलाज करना भूलकर घर पर तला लगाकर सब कुछ भूलकर मदोश हो जाएंगे लेकर जाओ जल्दी करो जानू वापस लोटने के बाद तुमें नाम दूंगी चलो अलख्या बेटी क्या है दयमा ये ताजा ताजा दूद है बहुत स्वादिष्ट है खास करके आप लोगों के लिए लेकर आई आप दोनों को पीना पड़ेगा ये लो ठीक है अच्छा मैं चलती हूं अब हां पूजा के लिए बुलाने जा रही हूं तुम भी चलो चलो च अलख्या बेटी क्या है हमारे नए घर के ग्रह प्रवेश की पूजा है सारे लोग जाने वाले हैं तुमें भी आना पड़ेगा जरूर आउंगी गाउं की सारी औरोते मेरे घर आई मुझे बहुत अच्छा लगा खीर बना रही हूं खाकर जाए ना आई अंदर कोई बात आई है हम यहीं बैठेंगे आप जाओ ठीक है चलो वैसे दायमा वो दिया है क्या हां दे दिया इसका मतलब आज रात को बहुत मजा आएगा कुछ नहीं रे पहले हम बेसबर पती की कहानी देख चुके हैं खेट में आग लगाने वाली नारी भी देख चुके हैं पढ़ान आने वाले गुरुजी का भी देख लिया है वैसे वीरमा तुमने कितने देखे हैं पाप रे अगर इनका भी देख लोगी तो पुरे साह हो जाएंगे अच्छा अब तक जो तुमने देखे हैं वो सब एक तरफ होंगे में साब और डॉक्टर बाबु का देखोगी तो दूत कहां रख दिया मैंने के लिजे लेपिक ले लो यहाप भी लीजिए अदियी कि खिर बहुत स्वातिश्ट बनी है बेटा यह बहुत अच्छी है मैं जाती हूं मटकी बना बना कर ठक कर आते हैं आते ही खाना मांगते हैं आज तो पेट भर के खिला दूंगी जाती हूं मैं भी आती हूं मैं भी जाती हूं भूग से सोते नहीं है नीद में ही भूग लगी है कहकर चिलाते हैं मैं भी जाती हूं नई दवाई बनाने के लिए उन्होंने मुझे चल्दी घर बुलाया था मैं जाती हूं क्या बात है आज बूर में लग रही हो बात क्या है मेरे प्यार में तुमने कभी वा नहीं बोला है नाम दूंगी बोला था ना आउ जानु मतलब आज बेरी हारी आली हारी हाली होगी चलो पापा मैंने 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 करके आता हूं तुम जाओ अरे बच्चो मैं ये तुम्हें बटाने दे रहा हूं सब आराम से खाना आज दो मज़ा आ जाएगा अरे शादी के ना नए दिन यादा रहे जी तुम दोते रहते थे और मैं बदन तोड़ कर तेखती रहती थी अरे तेरी तो ये बात ये बात करके हमारा दिमाग खराब कर रहे याधी रात को क्या हो गया तुम्हें वापस वो दिन कभाएंगे सोच रही हूं जी मतलब फिर से सुहाग रात मानाना चाहती ओं तव चलू एपना मचल की रही है तु बात क्या है इन दिनों तुम्हे देखती हूं तुम्हे अठाने का मन करता है क्या बात है क्या बात किस बात की बात की पात आजा मेरे छोटे-मोटे-वी इन二 ए जोड़ो ड़ो नहीं शु इसे दोना चाहता था और यह मुझे धो रहे हैं चालो ना अरे मेरी दोती बढ़ चुकी है अरे मुझे नहीं हो आप अरे क्या हो गया तुझको औरे किया यह करें अरे मेरी विस मार्या रमारे मेरी छुपे मिल कहां जारे हु अरे अरे कहां आरे कुल को अरे कुछा अरे शुरू तो कुल ना और मुझे दू को जाओ मत नट कर दो हो साई municipality साई यह बखिधा वाट दोयां गुओा को रिkenा इख़ू रजाव बष्द के वहहाई क्यों से बbor कर दोया खिजदा, बख्द कर देका कि फट्या। इधर चुप जाता हूँ, क्या हुआ डक्तर, इतना घबराय हुआ क्यों है रे, पूरी कान ही पड़ा चुकी है, सेम तू सेम, मेरे साथ भी वही हुआ, ये क्यों आ गया रे, यहां चुप जाता हूँ, तेरे साथ के, अरे, जब हम जेसों कई हाल बुरा हो गया, तो ये तो तुम्हारा सामना करना अमारे बस की बात है, तुम सब महिमत जादा है, प्यार जादा है, एकता जादा है, सेंटिमेंट्स भी जादा है, इसलिए हम तुम्हें अपने साथ लेकर जाएंगे तो वो अपनी मा को ढूंगता हूँ, आएगा न, अगर कोई आगे बढ़ाना, तो मैं उसे जला का रखेंगा, मैं इसे अपने साथ लेकर जा रहा हूँ, कल तक इसका बेटा मेरी बेटी के साथ सुन भारती स्टेडियम के पास आ जाना चाहिए, वारना, इस सुम्र में मैं इसे वापस दुलन बनाऊंगा, नहीं समझ में आया है न, इसके शादी मेरे साथ होगी, इसका बेटा मेरा बे जाएगा, नहीं दुलन को इतना टेंशन नहीं लेना चाहिए, लेकर चलो, छोड़ो, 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 रुक जाओ, गलत है सार, छोड़ दीजिए, तो क्या, चलाट, छोड़ दीजिए, तुमसे बड़े ओफिसर होने के नाते बोल रहा हूं, हट जाओ, छोड़ दो इतने दिनों से चेक पोस्ट पे चोटे-चोटे मुझरिमों को पकड़के अपनी सर्wis बरबाद की मैंने, लेकिन तुम जैसे कमेनों को पकड़ना ही मेरी असली सर्विस है इस डोटो छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो उने छोड़ दो तुम्हारी सेटी तोमारा मानस है तूर बैट बैठ गेज़े अने भाई साब सरको उठा खेल लेडे चला वाई साफ मेरी मदद करो आओ बाई सर सर आपने अंत्म कि देशार कॉम है वस्तार जाना को जाना है तो अजा है तो अजा हुआ ने अन्युटर को विद्सक्राइब दोख्टर त्सक्राइब डॉक्तर तो आएकर क्या हो जाओ जल्दी मेरा बेटा जरूर आएगा मुझे और तुम्हारी बेटी को यहां से ले कर जाएगा बेटा मा मैं जानता था कि तुम ज़रूर आओगे इसलिए यह सब अरेंज्मेंट किया मेरी बेटी करोडों की जाधात की मालिक है मेरा होने वाला दामाद एक पावर्फुल लड़का होना चाहिए वो दम तुम में है क्या अरीचंद्र प्रसाद पहले मेरी मा को छोड़ दो वरना मैं तुम्हें नहीं चोड़ूँगा पहले मेरे आद्मियों को मारो, उसके बाद, अपनी मा और मेरी बेटी दोनों को लेकर जाना, नहीं तो, मेरे आद्मियों के हाथों मर जाओ, इससे चैलेंज, पहले माज़े को छोड़ने को पोलो, बाद में फाइट लोगी, नहीं तो हम सम्विल कर इसे मार रहेंगे, अगर अकेर आया का सोचा था ये तो पुरे गाहों के साथ आया है, जिन्दर आये तो बेर की बोतल बेच कर जी सकते हैं, ऐसी बाते हैं? चाप यहाँ से निकल लेते हैं, एएए यह यह ज़िए यह ज़िए अबर कि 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 ुख बीका थाज इफ बेने लान्से नहाँ कुछ सेटाफ डरभाँ कोजिए सक्मेया रांस ड्रहाँ काजौ刃 этого आता है सक्र्ल roam मिदे क kiss इसल बीळा हम आता हम कि यह क्या एक साथ दोतीन लोग आगे यह नहीं है यह यह इस एरिया में मैं जो बोलता हो यह होता है हुआ है हुआ है अ हुआ है हुआ है हुआ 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 वपब हुईяет में एटो प्यूजे एप अबर प्रियो कर दो! कि यह जो जंग है यह तेरे और मेरे बीच है अगर तुझ में हिम्मत है और तु एक बाम की आउलाद है ना चल वन्टु वन्ट करते हैं मुझे साइनस है वही तेरा माइनस है कि यह करते है evitar करकिording का बाम वन्टु ज फिल टो inherent बाम का कर तो तु ए कर बाम कि जादिए उन्ट कर दो अएग! वाभ बेदा! बेदा! केला कि मन पूसाद लगीए अएग अपार ठेञopher जो KD-KA-PRO यह तो अउर यॉ हो ... हाइ.... हा हाइथ हाइ... हाइब रभू हाइथ हाइथ हाइ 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 हा ऎ दो दो तीन आ पैजीत गया बेटा उठो बेटा रट्टर बाबु उठा पाबु उठो पाबु उठो पाबु उठो आपा तेन अरब पाबु और नवीड तो अट्रॉ अेंचर और जनाना वैंस अेंचर को और प्रॉपी하면 को औरॉक्षिंट और टाप का येंचरू को और ट्रॉक्षिंट और टाप। हुटे कम की य। यूलर, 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 रुलर, यूलर, यूलर, यूलर हुटे कुश। अ कर में, है! अ कर दोलाई है! अ मैं प्फूल्ट! अ कर दोलाई सेजड़ें! ए अ अ अ कर दोलाई! अ आ अ कर दोलाई! जुर दए के कि भ надiece सकते से अ अ, और बहुमार है… यह दो क Mary! कि अजय को नहीं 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 पापी को मार कर अपनों से दूर हो ना मुझे पसंद नहीं है राजेश मुझे साइनस है मैं खुद ही माइनस हूं मिश्टर हरीच चनपरसाद यू और अंडर अरेस्ट तुम्हारे सारे गुनाहों के सबूत मेरे पास हैं इंस्पेक्टर टेक इम आवे यह सब्सक्राइब को भी लेकर कर जाओ राजेश इनके दिये वे सारे सबूतों के आधार पर तुम निर्दोश प्रूफ हो चुके हो तुम्हारी सदा को रद करने के लिए यह कोट के आडर से यह लो तुमने मेरी और हमारे गाउं की बहुत मदब की है यह सम्थिंग स्पेशल टु मी डॉक्टर राजेश तुम्हारे लिए गुड न्यूज है तुम्हारे जैसे नौजवानों की इस देश को बहुत जरूरत है मैंने तुम्हारे बारे में से बात कि है आपके गाउं के जिनमार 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 जिन